नमस्कार। कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि वाइट कपड़े को किस तरीके से हम ज़्यादा वाइट कर सकते हैं। स्वभावतः होता यह है कि जब हम नया वाइट कपड़ा खरीदते हैं तो कुछ धुलाई के बाद उनके ऊपर पीला शेड आने लगता है। वह पीला शेड नॉर्मल ब्लीच से भी नहीं निकलता और फलस्वरूप वह नया कपड़ा होते हुए भी हम उसको इस्तेमाल करने से कतराते हैं। उस वीडियो की अपार सफलता की वजह से उसमें तमाम तरह के व्यूअर के क्वेश्चन आए थे, कंफ्यूजन आए थे कि इस प्रोडक्ट को कैसे यूज करें, दो प्रोडक्ट अगर हैं तो एक को अगर हम नहीं यूज करें तो क्या होगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में उन सारे क्वेश्चन को मैं बताने वाला हूं, उनका कन्फ्यूजन किस तरीके से दूर होगा और क्या होगा अगर आप एक ही प्रोडक्ट यूज करें और उसका सपोर्टिंग दूसरा प्रोडक्ट आप यूज नहीं करेंगे तो क्या रिजल्ट होगा। तो बने रहिए इस वीडियो में और डेमोन्स्ट्रेशन करके मैं दिखा रहा हूं कि उनका रिजल्ट क्या होता है और साथ ही साथ इसमें कुछ जो क्वेश्चन होंगे उसका भी मैं उत्तर जरूर दूंगा, जिससे आपके मन में कोई कंफ्यूजन न रहे। देखिए, ये कांच का खाली गिलास है, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। ये पिंकी, जिसको हम potassium permanganate बोलते हैं, काफ़ी लोग बोलते हैं कि इसको छूने से कुछ दिक्कत हो जाएगा, तो लेकिन मैं आप लोग के सामने देखिए हाथ पे ले रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नॉर्मली इसको छूने से कोई दिक्कत नहीं होती है। और दूसरा जो केमिकल है ये वाइट कलर का, ये रंग काट है, sodium hydrosulfite सल्फाइड का ये, और यहाँ पे लिखा भी है। अब इसका प्रयोग आप देख लीजिए, जिसकी वजह से आपको इसका लाभ मिलेगा। ये potassium permanganate जब हम घोलते हैं तो इसकी मात्रा कम ही रखते हैं, ज़्यादा नहीं रखते हैं। आप ये देखिए, मैंने एक चुटकी इसमें potassium permanganate लिया हुआ है और ये नॉर्मल पानी है। अब थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला, अब देखिए इसका कलर कैसा आ गया, पूरी तरीके से ये पिंक के रूप में आ गया है, जिसको हम पिंकी बोलते हैं। इसी वजह से बोलते हैं कि ये गुलाबी करता है। कई बार ऐसा होता है कि अगर आप इसको अच्छे तरीके से घोलेंगे नहीं तो ये क्रिस्टल जहाँ जहाँ पे रहता है वहाँ पे आपको कपड़ों में दाग लगा देगा। दाग लगाने का पर्पज़ यहाँ पे यह है कि वो ज़्यादा समय तक आप potassium permanganate को रंग कार्ड के सोल्यूशन में रखना पड़ेगा, तब जाके वो न्यूट्रल होगा। तो बेहतर है कि जब इसको आप घोल बनाएं तो उसी तरीके से आप बना लें। तो अब देखिए, इसको अच्छी तरीके से मैं मिक्स भी कर दे रहा हूँ, जिससे ये ना लगे कि ये अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हुआ है।
उदाहरण के रूप में आप, आप कागज़ पे देखिए, आप किस तरीके से ये पिंक इसका शेड आ गया है। मेरा पर्पज़ यही था दिखाने के लिए कि ये पिंक शेड में आ गया है। इसमें नॉर्मल पानी है। एग्जाम्पल दिखाने के लिए मैं आपको कर रहा हूँ कि आप देखिए कैसे होता है। केवल आप पानी से धुलेंगे तो नहीं होगा। ये देखिए, ये रंग काट है, हाथ में मैं ले रहा हूँ और इसको डायरेक्टली मैं इसमें डाल रहा हूँ। अब इसका रिएक्शन आप देखिए कैसा हो रहा है। इसका जो गुलाबीपन है वो ख़त्म हो गया। थोड़ा सा मैंने और मिला दिया, देखिए इसका कलर क्या हो गया। जो potassium permanganate था वो नीचे बैठा हुआ है और पानी लगभग ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब जैसे एक कपड़े पे लगता तो कपड़े पे पूरा गुलाबी शेड आ जाता और गुलाबी शेड आने के बाद जब हम रंग काट में डालते तो ये न्यूट्रल होता और न्यूट्रल होते समय कपड़ों के ऊपर जो गंदगी, जो मैल है, उन सबको वो आप न्यूट्रल हो जाता। इस वजह से हमारे कपड़े का जो पीलापन है वो हट जाता है। फ्रेंड्स, ये एक कपड़ा देख रहे हैं, एक बनियान है। आइए इस पे इस एक्सपेरिमेंट को करते हैं। ये हमने थोड़ा सा पानी लिया और एक बनियान के लिए हमें ज़्यादा नहीं, बहुत, ये दो तीन कपड़ों के लिए ये potassium permanganate पर्याप्त है। यह एक ब्लीचिंग एजेंट है, लेकिन इसकी ब्लीचिंग एजेंट में नॉर्मल जो ब्लीच होता है उसमें काफ़ी फ़र्क है। ये मैं अच्छे से मिला दे रहा हूँ। नियम तो यह है कि इसको भी किसी कपड़े में potassium permanganate को रख के पानी में मिक्स करना चाहिए, जिससे कि इसके अंदर का जो घुल नहीं रहा है वो किनारे नीचे बैठ जाए। तो मैं वही सिस्टम करने वाला हूँ। अब इस मग में सादा पानी है, मैं इस घोल को इसमें रख रहा हूँ, इसलिए कि इसके अंदर कुछ पूरे अच्छे तरीके से घुला नहीं है, इसलिए मैं इसको किनारे रख दे रहा हूँ। आप यहाँ पे देखिए, मैं इस कपड़े को इसमें डुबा रहा हूँ। नियम तो यह है कि आप जितने समय तक potassium permanganate के घोल में कपड़े को रख रहे हैं उतने समय तक ही आपको sodium hydrosulfite के घोल में रखना है, तब जाके काम बनेगा। या स, या सम टाइम ऐसा भी होता है कि या व्यूअर potassium permanganate की मात्रा ज़्यादा कर देते हैं और इसकी मात्रा कम कर देते हैं, जिसके वजह से उनका ये दाग हटता नहीं है। तो आपको इसकी क्वांटिटी, पिंकी की क्वांटिटी कम रखनी है, इसकी क्वांटिटी इसके अपेक्षा चार गुना है। अगर ये एक ग्राम है तो आपको इसको चार ग्राम लेना है, तब जाके आपको बात बनेगी। अगर आपने दस मिनट potassium permanganate के घोल में रखा है तो आपको कम से कम दस मिनट या जब तक क्लियर न हो जाए तब तक आपको sodium hydrosulfite के घोल में रखना है। और यकीन मानिए इससे भी कपड़ों को कोई क्षति नहीं होगी, इससे भी कपड़ों को कोई क्षति नहीं होगी, चाहे आप एक घंटा भी डुबा के रखते हैं। तो ये टेक्निकल बातें हैं जिसको आपको समझना है। अब देखिए ये जो बनियान थी वाइट, अगर जिसको नहीं पता है वो देखेगा तो कहेगा पता नहीं क्या कलर हो गया है, समझ में नहीं आ रहा। अब ये देखिए, अब इसको मैं इसके घोल में रखता हूँ और इस पानी को मैं फेंक रहा हूँ। पानी लिया है एज it is ये कपड़ा है, और इसमें अब इसको भी हाथ से छूने से कोई दिक्कत नहीं होती है। तकरीबन मैंने इतना इसमें लिया है। आवश्यकता के अनुसार आप इसकी मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इससे पूरा अच्छी तरीके से मिला रहा हूँ। अब इससे मिला कुछ लोग कहेंगे आपने हाथ से नहीं मिलाया, लीजिए मैं हाथ से ही मिला दे रहा हूँ, जिससे कि आपके मन में कोई डाउट ना रहे कि आपने हाथ से तो मिलाया नहीं। ये पूरा वाटर ही है, सोलेबल होता है, वाटर सोलेबल केमिकल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छे तरीके से ये घुल गया है। अब आपके सामने ये कपड़ा देख लीजिए, कहीं ना कहीं आपने बदल दिया है। अब इसको मैं इसमें डुबा रहा हूँ। जितना देर मैंने पेंकी में डुबाया उतना देर मुझे इसमें भी डुबाना है, या जब आपको ठीक लगे। नियमतः इसका काम यह है कि नॉर्मल डिटर्जेंट से कपड़े को आप वॉश कर लीजिए, ब्लीच करना है ब्लीच कर लीजिए, और सबसे लास्ट वाली साइकिल में आप इसको potassium permanganate के घोल में 10 मिनट 15 मिनट आप घुमाइए मशीन में या हाथ से, कोई दिक्कत नहीं है। और लास्ट में आपको इसमें घुस घुमाना है, और इसमें घुमाने के बाद से नॉर्मली एक पानी से आप खंगालिए और बाहर आप फैलने के लिए डाल दीजिए। आप देखिए आपके सामने ही ये कपड़ा है, देखिए अभी सूखा नहीं है फिर भी इसकी वाइटनेस बड़ी है, लेकिन जब ये सूखेगा तो अपने नॉर्मल रूप में आ जाएगा। तो आपको केवल ये पोटेशियम वाला भी अकेले करने से बात नहीं बनेगी। और ख़ास बात, ये potassium permanganate केवल रंग काट से ही न्यूट्रल होगा। अगर आप सोचें कि इसको मैं ब्लीचिंग पाउडर से, सोडा से, डिटर्जेंट से न्यूट्रल कर दूं तो वो नहीं होगा। और अगर आप इस तरीके का एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो अपने स्तर पे आप स्वतंत्र हैं, कर सकते हैं। लेकिन मेरा सुझाव है कि जब तक आपके पास रंग काट न आए तब तक आप इस पिंकी का प्रयोग कपड़े में न करिए, नहीं तो कपड़े का टेक्सचर या वो सब थोड़ा सा डिस्टर्ब हो ही जाएगा।
ये देखिए एक दाग भी ये जो बनियान था इसमें नहीं है, और ये सूखेगा तो इसकी वाइटनेस आ जाएगी। और ये थोड़ा सा घोल मेरे पास बचा हुआ था, अगर आप इसको थोड़ा सा और पानी में इसमें मिला देता हूँ तो अब देखिए ये फिर से ये पिंक हो गया, क्योंकि पूरा अच्छी तरीके से घुला नहीं था। अब एक्सपेरिमेंट में आप देखिए ये रंग काट का पानी है, इसमें मैं मिला रहा हूँ। अब देखिए जैसे जैसे क्वांटिटी बढ़ती जाएगी ये धीरे धीरे न्यूट्रल होता जाएगा। ये तुरंत नहीं होगा, जितना समय लगा था उतना समय लगेगा और न्यूट्रल होने में। अब देखिए जो पानी का पीलापन था, जो सॉरी जो गुलाबीपन था, पिंकनेस था, वो ख़त्म हो गया है। और इसमें जो पिंकी का जो सोल्यूशन था वो भी ख़त्म हो गया है। तो फ्रेंड्स उम्मीद कर रहा हूँ इस पूरी प्रोसेस को आप समझ गए होंगे। तो आपने देखा किस तरीके से दो प्रोडक्ट potassium permanganate और sodium hydrosulfite की मदद से जो वाइटनेस केवल ब्लीच से नहीं आती है, इन दोनों के उपयोग से वह वाइटनेस हम पा जाते हैं। अब इसमें एक सवाल ये उठता है कि क्या हम केवल रंग काट करने से ही वाइटनेस आ सकती है? तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ, रंग काट का मतलब ये होता है, यह वह केमिकल है जिसके द्वारा कोई भी आपने केमिकल कपड़े में किया है, ब्लीच किया है, सोडा किया है, जो कुछ भी किया है, उन सबको न्यूट्रल करने का काम करता है। और दूसरी तरफ जो potassium permanganate है, जब वह कपड़े पे जाता है तो कपड़े के जो फाइबर है उन सब पे वो अच्छी तरह से चिपक जाता है। चिपकने का मतलब उस पर अपना लाल एक लेयर बना देता है और वह लेयर इतना प्रभावशाली होता है कि कपड़ों के का जो पीलापन है उसके ऊपर भी बैठ जाता है, जो कुछ गंदगी मैल होती है उसको भी उसको भी अपने से चिपका लेता है। और जब हम रंग काट करते हैं तो जब यह potassium permanganate न्यूट्रल होता है तो अकेले न्यूट्रल नहीं होता है, अपने साथ वो पीलापन, वो मैल या गंदगी उसको साथ लेके ही हटता है, जिसके वजह से हमें रिजल्ट के रूप में हमारे वाइट कपड़े और ज़्यादा वाइट और निखर के आते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद कर रहा हूँ इस topic को आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। इतनी तसल्ली से इस पूरी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से ऑर्डर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद कर रहा हूँ यह वीडियो आपके लिए लाभदायक होगा और वाइट कपड़े को और ज़्यादा वाइट करने में आपकी भरपूर मदद करेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।